जीला कैमूर पर्खांग पंचैत भगवान को गाउ मानिक पूर के दली टोला में पचीस सो वर्ष पूर वेसे पकी साड़के नाली नहीं है जिसके कारण यहां के एक सरोज देवी के साथ पाच गवर और लोग हैं जो कि अपने घरगर की नाली की पानी को दूआरप गड़ा खोद कर एकठा करते हैं और रोज बाल्टी से फिंकते हैं देखोते बानी पानी बहत अता गारा खाल बानी ठेगे काहँ पानी निकाठीय नेके होथा अर दिकते दूबर माजे में लहाए के धोई के हर दिसके पर समीए जहा इस समस्या पर मैंने एक वीडियो बनाए थी वीडियो बनाने के बास समदाई के साथ बढ़शकी और इस समस्या को बनाई वीडियो को समदाई को दिखाई और इस समस्या को लेकर मैंने परखन विकास पदा धीकारी के पास आवेदन देने अवेदन देने एव मुख्या से भी बाचीत हुआ बोले कि साथ नीचे उजना के अंतरगा इस गल्ली नाली का निर्माण किया जाए इस समस्या से किते लोग परभावी थे इस समस्या से हम सब लोग परभावी थे विसको बनाने के लिए विदियो बनाए जो वाड है जो अच्छा नाए इसको बनादबात। कि आपके नाम दिदी सरोफ दिभी स्वर ड़ाउ पाने समें उसली ड़ाउ है नीया कश कश के वेग या जाब को है कि पानि के बग को ही गया और आप पानी के निकासि को हाई किने के निकासिदो बाधा और पानी भीगेगे पड़े लखिने है अब आपनी से पनी कोद देला नाली अब फकी संडक बन चाएसे आप लोग्होद बन जाने से कितने आदमी को शूबधा होगा बहुत आदमी को शूबधा होगा पासन्ति देवी गा मानी खूल तब कांद बन जाए से कतना दिमी तुर्धावा लाइकी लाइका जहर ने तेरे धेंगलाता लासा उमाय मामता देवी समधाइक सम्मान दाता जीला कैमूर बिहार से इंडिया अनहड के लिए